हाय फ्रेंड्स, मैं हूं योगेंद्र कुमार जायसवाल और आप देख रहे हैं सक्सेस ट्रैक। आज हम लोग बात करने वाले हैं, आप लोग को पता ही होगा कि जितने भी हम लोग वाटर सर्कुल वाटर लाइन है, बीएफपी से लेके पूरा बॉयलर पंप तक भेजने का काम, वो सारी चीज़ के बारे से हम लोग देख चुके हैं। एयर लाइन के बारे से हम लोग पूरा देख लिए हैं। अब बॉयलर को लाइट अप करने के लिए और क्या ज़रूरत पड़ेगा, अब फ्यूल की ज़रूरत होगी। तो आज हम लोग फ्यूल को कैसे बॉयलर तक लेके जाते हैं और क्या-क्या साधन और कैसे उसको किया जाता है, है ना, वर्कआउट पूरा कैसे सारी चीज़ को लाइन अप किया जाता है गैस लाइन में, उसको आज हम लोग देखेंगे। तो जनरली जो बॉयलर होता है उसमें थर्ड प्रोसीजर होता है कि आपको गैस हो या फिर कोल हो, लाइट अप करने के लिए जो भी हम लोग फ्यूल यूज़ करते हैं, चाहे वो एलडीओ हो, एचएफओ हो, पीसीएम हो, है ना, तो उसके लिए हम लोग आज देखेंगे सीओजी गैस। सीओ गैस मतलब कि क्या होता है, जो कि बैटरी आप लोग जाने ही होगी, कोल को कोक में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग इसका उपयोग करते हैं, बैटरी का उपयोग करते हैं, और वहां से जो गैस रिलीज होता है उसी को ही बोला जाता है सीओ गैस। ये एक बाई प्रोडक्ट होता है, जबकि हम लोग कोल को कोक के फॉर्म में जब कन्वर्ट करते हैं तो वहां से जो गैस रिलीज होता है उसी को ही बोला जाता है सीओ गैस। ठीक है, उस सीओ गैस को हम लोग बॉयलर में यूज करते हैं एज अ फ्यूल। ठीक, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कंबशन एलिमेंट होता है, इसको आसानी से हम लोग बॉयलर में जला करके बहुत अच्छे से स्टीम जनरेशन के लिए हम लोग इसका उपयोग कर सकते हैं और करते हैं। ठीक है, तो जनरली जहां पर हम लोग ब्लास्ट फर्नेस वगैरह देखने को मिलता है तो वहां पर सीओ गैस और बीएफ गैस दो लाइन होता है, ब्लास्ट फर्नेस गैस और एक कहलाता है सीओजी गैस। सीओजी मतलब कि कोक ओवन गैस होता है। ठीक है, तो आज हम लोग देखेंगे बॉयलर में हम लोग जहां भी मल्टीफायर बॉयलर हो, मल्टीफायर मतलब जहां पर एलडीओ यूज करता हो, एचओ, एचओ भी यूज करता हो और पीसीएम भी यूज करते हो और गैस का भी उपयोग करता हो और साथ ही साथ में कोल डस्ट का भी उपयोग करते हैं, तो ये क्या कहलाता है, मल्टी फायर बॉयलर कहलाता है। अगर एक चीज अवेलेबल ना हो तो दूसरी चीज से हम लोग उसको क्या करें, चला सकते हैं। इससे हम लोग को जैसे कि मान के चलो कि ए बी सी बॉयलर है, तो ए बी सी बॉयलर में अगर आप सिर्फ और सिर्फ कोल के भरोसे रहोगे तो कभी पानी गिर दिया तो कोल जाम हो जाता है, जिसकी वजह से आपको बॉयलर में बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, है ना। तो उस कंडीशन में क्या करते हैं, मल्टी फायर बॉयलर कर दिया गया है। अगर इन केस आपके पास कोल अवेलेबल नहीं है तो आप एलडीओ जलाओ, एलडीओ भी नहीं है तो पीसीएम जलाओ, पीसीएम नहीं है तो एचएफओ का यूज करो, है ना। तो ये सब क्या है, कंटिन्यूसली आपको स्टीम प्रोडक्शन में आपकी सहायता करता है। ठीक है, तो आज हम लोग देखेंगे COG line up procedure. COG का एक मैं लाइन डायग्राम बना दिया हूं। ये क्या होता है, ये होगा आपका बॉयलर का फर्नेस होगा, फर्नेस एरिया। ये पूरे फर्नेस के ए बी सी डी चारों कॉर्नर्स पे क्या रहते हैं, सीओजी का लाइन गया हुआ होता है। तो ये सीओजी का लाइन यहाँ तक हम लोग सीओजी गैस को लेके जाने के लिए क्या करना है, कैसे इसके प्रोसीजर को अपनाया जाता है, तो आज उसके बारे से हम लोग देखेंगे।
जनरली क्या होगा, जब भी अगर किसी ब्लैंक या फिर खाली स्पेस एरिया में अगर आप किसी गैस को प्रोवाइड करते हो तो क्या होता है, अगर वो लाइन खाली है तो उसमें क्या रहेगा, एयर रहेगा। उस एयर को अगर वहां से हम लोग रिमूव नहीं करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो ब्लास्ट कर सकता है या जल सकता है ना, फ्लेमेबल होता है बहुत ज्यादा। तो देखिए एक लाइन डायग्राम बना दिया हूँ। ये होता है मेन लाइन सीओजी का, जो कि आपके पूरे प्लांट में बिछा हुआ रहेगा और वहीं से ही हम लोग ब्लीड करके लेते हैं अपने बॉयलर के लिए। तो जो भी बॉयलर आप यूज कर रहे हो सीओजी गैस लाइन, तो क्या होगा, यहाँ पर ये वाला भाग कहलाएगा पूरा u-SEAL कहलाता है। U-SEAL के बाद में होता है एक blank blanking space. Blanking space में हम लोग क्या करेंगे, आ, पूरे लाइन को ब्लैंक करने का काम करता है। अभी बताते जाऊंगा। और ये सारे क्या है, इसके अरेंजमेंट है, एफसीबी, टीबी वगैरह सारी चीज लगा होता है। तो सीओजी को जब हम लोग लाइन में लेंगे तो इसका मेन प्रोसीजर क्या क्या है उसको चलिए आगे हम लोग देखते जाते हैं। सबसे पहला प्रोसीजर है आपको u-SEAL तक चार्ज करना। देखिए यहाँ पर जितना भी रेड जोन बना हुआ है, ये रेड जोन तक क्या है, अभी u-SEAL, ये गैस जो है, सीओजी गैस जो है भरा हुआ है, ठीक है, मतलब कि वहां तक लाइन में भरा हुआ है। अब इस u-SEAL में हम लोग क्या किए हैं, पानी को फिलअप कर दिए हैं। पानी फिलअप है ऑलरेडी, और पानी फिलअप होने की वजह से ये गैस जो है इधर नहीं आ रहा है अभी इस कंडीशन में, मतलब कि बॉयलर को आपको शट डाउन कंडीशन में है ये मान के चलिए। तो अगर आपको इस गैस को पूरे बॉयलर तक लेके जाना है तो उसके लिए क्या प्रोसीजर होना चाहिए, इसी को ही हम लोग मेनली देखेंगे। तो यहाँ पर कुछ कुछ पॉइंट्स हैं, इसको देखते जाइए। सीओजी यहाँ तक तो आ चुका है। यहाँ पर देखिए एक है मेकअप वाटर। मेकअप वाटर का काम क्या होता है, इस u-SEAL में पानी को भरने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं, मेकअप वाटर का उपयोग किया जाता है। इसी मेकअप वाटर से एक लाइन और ब्लीड करके दिया जाता है जो कि सील पॉट में जाता है। सील पॉट का काम क्या होता है वो भी अभी बताऊंगा, बस लाइन को पहले देखते जाइए। इस u-SEAL में पानी भरने के लिए हम लोग को क्या क्या करना पड़ेगा, एक तो आपको ड्रेन वाल जो है नीचे u-SEAL में उसको क्लोज रखना है, और यहाँ पर एक रहता है ब्लैंक प्लेट। ब्लैंक प्लेट मतलब जब किसी बॉयलर को हम लोग बंद कर देते हैं, शट डाउन कर देते हैं, तो उस कंडीशन में क्या किया जाता है, यहाँ पर ड्रेन लाइन के बाद में जस्ट जो फ्लेस दिया जाता है वहां पर एक ब्लैंक प्लेट लगाते हैं मेटल का, ताकि कोई भी वहां से जो वाटर है वो ड्रेन लाइन से लीकेज ना हो जाए, ठीक है। और इस ड्रेन वाल्व का जो आउटलेट है वो कहाँ जाता है, सील पॉट में जाता है। सील पॉट का काम क्या होता है, जो भी गैस लाइन में गैस के साथ यदि कोई मॉइस्चर आता होगा तो उस मॉइस्चर को क्या करेंगे, इस लाइन गैस गैस लाइन से कैसे निकालेंगे हम लोग, इस ड्रेन के थ्रू हम लोग पानी को बाहर कर लेते हैं, ठीक है। दूसरा चीज, यहाँ पर एक ओवरफ्लो वॉल्व दिया रहता है कि अगर इनकेस हम लोग जब पानी डालेंगे तो इस पानी का स्तर जो है ओवरफ्लो से बाहर आना चाहिए, तब हम लोग को पता चलेगा कि ये u-SEAL में गैस को हम लोग होल्ड कर चुके हैं, ठीक। उसके बाद है एक मैनुअल ब्लीडर वॉल्व, एक ब्लैंकिंग स्पेस, एमओवी, फिर फ्लो मीटर लगा रहता है, वेंट है, टीवी मतलब कि ट्रिप वॉल्व, एफसीवी मतलब कि फ्लो कंट्रोल वॉल्व है। नीचे यहाँ पर दिया है पर्जिंग स्पेस, पर्जिंग लाइन, हर एक जगह पर पर्जिंग लाइन दिया जाता है। अब देखिए इसको कैसे लाइन अप करते हैं, ठीक, सारे चीज तो पता चल गया होगा। तो हम लोग सेपरेट सेपरेट वीडियो बनाएंगे। एक u seal को कैसे ब्रेक किया जाता है, इस u seal को ब्रेक करने के लिए हम लोग को क्या-क्या प्रोसीजर्स अपनाने हैं, और दूसरा चीज u seal break होने के बाद आगे की प्रोसीजर कैसे किया जाएगा ताकि यहां तक हम लोग गैस को पहुंचाएं, ठीक है। ये क्या है, सीओजी जो बहुत ज्यादा फ्लेमेबल होता है, इसलिए इसको बहुत ध्यान से करना है। तो देखिए क्या करना है, अभी आपको u seal को ब्रेक करना है। U seal को ब्रेक करने के लिए आपकी प्रोसीजर क्या है, सबसे पहले तो इंश्योर हो जाना है कि इस ओवरफ्लो से पानी आ रहा है, ठीक है। इंश्योर ओवरफ्लो वाल्व ओपन होना चाहिए। ओपन है मतलब कि यहां से पानी आता रहे, ठीक है। दूसरा चीज क्या इंश्योर करना है, दूसरा चीज करना है आपको सीधा पर्जिंग लाइन। पर्जिंग लाइन में क्या रहेगा कि जो पर्जिंग लाइन है ये कॉर्नर पर u seal के आफ्टर u seal, ठीक है, start purging after u seal and MOV, ठीक है, u seal and MOV, u seal और एमओवी के बीच में आपको क्या करना है, स्टीम पर्जिंग करना है। स्टीम पर्जिंग करने का मेन पर्पस क्या होता है कि वहां से पूरे गैस जो भी है या फिर ऑक्सीजन जो भी है उसको क्या करना है, जो फ्लेमेबल जो कि जलने में सहायक होता है गैस को, उसको वहां से क्या करना है, रिमूव कर देना है, ताकि वहां पर हम लोग जब गैस लें तो कोई भी वहां पर कंबस्टिबल एलिमेंट ना हो, ठीक है। तो पर्जिंग करके उसको क्या किया जाता है, जो भी गैसियस रहता है उसको डॉल्यूट करके उसको वेंटिंग करके यहां से बाहर निकाला जाता है। तो पर्जिंग लाइन का प्रेशर अगर पूछा जाए, maintain maintaining purging pressure seven to eight KG per centimetre square. Purging line का प्रेशर कितना रखा जाएगा, सात से आठ केजी रखा जाएगा। उसके बाद क्या करना है, सबसे पहले आपको यहां पर एक वाल्व रहेगा, उस वाल्व को ओपन करना है और जो भी यहां पर ब्लैंक स्पेस है उस एरिया पर क्या करना है, आपको स्टीमिंग करना है। स्टीमिंग कब तक करना है, जब तक कि ये वेंट वाल्व से स्टीम बाहर ना आ जाए। तो वेंट वाल्व से स्टीम बाहर आ रहा है मतलब कि ओपन होना चाहिए, ओपन वेंट वाल्व, और इसी को क्या बोलते हैं, ब्लीडर वाल्व, ब्लीडर वाल्व बोला जाता है, ठीक है। ये ब्लीडर वाल्व या फिर वेंट वाल्व। तो क्या होगा, जब यहाँ पर स्टीमिंग कर देंगे तो स्टीमिंग कब करेंगे तो कैसे पता चलेगा, जब यहाँ पर स्टीम पूरा हो जाएगा, स्टीमिंग हो जाएगा, तो यहाँ से वेंटिंग से क्या होना चाहिए, स्टीम बाहर निकलना चालू हो जाएगा। तो जब स्टीम बाहर निकलेगा तो हम लोग को इंश्योर हो जाना है कि यहाँ पर हम लोग क्या कर दिए हैं, पर्जिंग ऑपरेशन कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। उसके बाद इंश्योर हो जाना है, इंश्योर जो drain valve close in seal pot, drain valve क्या होना चाहिए, क्लोज कंडीशन में होना चाहिए, ठीक है। जो u seal का ड्रेन वाल्व है वो क्लोज कंडीशन में होना चाहिए। इतना चीज होने के बाद में अब आपको क्या करना है, सबसे पहला PROCEDURE CLOSE MAKEUP WATER। अगर मेकअप वाटर को पहले क्लोज नहीं कर पा रहा तो एक चीज याद रखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, remove blank plate, remove blank plate. Blank plate का काम क्या है यहाँ पर, जो हम लोग दो फ्लेंज के बीच में एक ब्लैंक लगाए हैं ताकि यहाँ से कोई भी पानी ड्रेन ना हो जाए और गैस ना आ जाए, ठीक है। इनकेस अगर ब्लैंक प्लेट नहीं रहेगा तो क्या हो जाएगा, ये अगर पासिंग कर दिया तो यहाँ से पूरा गैस आ जाएगा और पूरे एरिया में फैल जाएगा, इसीलिए इसको नहीं करते हैं। तो जब हम लोग लाइन अप करते हैं तो क्या करेंगे, अब इसको सबसे पहले ये तो ड्रेन वाल्व क्लोज है, ब्लैंक प्लेट को आपको क्या करना है, ओपन करना है। तो ब्लैंक प्लेट को निकाल देंगे। ब्लैंक प्लेट निकालने के बाद में open drain valve, U seal drain valve, ठीक है। अब जो यहाँ पर u seal का ड्रेन वाल्व है उसको क्या किया जाएगा, ओपन किया जाएगा। ओपन करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ से पानी पूरा जाना चालू हो जाएगा, मतलब कि u seal से पानी खाली होना चालू हो जाएगा। तो u seal से पानी खाली कहाँ से हो जाएगा, इस सील पॉट के ड्रेन से खाली होता रहेगा, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, क्लोज ओवरफ्लो, ओवरफ्लो वाल्व, ठीक है। इसको क्या करना है, ओवरफ्लो वाल्व है उसको क्लोज करना है ताकि अगर पानी का स्तर नीचे आएगा तो यहाँ से गैस बाहर ना आ सके, ठीक है। इसलिए इस वाल्व को क्या किया जाएगा, ओवरफ्लो वाल्व को क्लोज करना है। उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर मेकअप वाटर जो आप प्रोवाइड कर रहे हो कंटिन्यूअसली u seal में फिलअप करने के लिए, उसको हम लोग को क्लोज कर देना है। तो क्या हो जाएगा, close makeup water ठीक है, close makeup water. Makeup water को जब बंद कर देंगे तो u-SEAL में पानी जाना बंद हो जाएगा और यहाँ से पूरा जो पानी है वो पूरा ड्रेन हो जाएगा। तो ड्रेन होने के बाद में क्या हो जाएगा, पूरा खाली हो जाएगा ये वाला स्पेस, और खाली होने के बाद में यहाँ तक गैस जो है आना चालू हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक गैस आना चालू हो जाएगा और गैस आने के बाद में ये कहाँ तक चार्ज हो जाएगा, u-SEAL तक चार्ज हो जाएगा। तो जैसे ही वेंट से, यहाँ पर अभी तो वेंट ओपन है, तो जैसे ही वेंट से अगर गैस आना चालू हो जाएगा, ठीक, तो हम लोग को क्या करना है, इस वेंट को या फिर ब्लीडर वाल्व को क्लोज कर देना है और जो हम लोग पर्जिंग के लिए स्टीम प्रोवाइड कर रहे थे उसको भी हम लोग को क्या करना है, क्लोज कर देना है ताकि सेपरेट हो जाए। ठीक है, तो क्या करना है, ensure steam coming in bleeder valve and then close bleeder valve। ठीक है, ऑल्सो पर्जिंग लाइन क्या करना है आपको, purging line, purging between MOV and U seal, MOV and U seal कहाँ कहाँ पर, ये हो गया एमओवी और u-SEAL के बीच में जो हम लोग पर्जिंग कर रहे हैं उसको क्या करना है, क्लोज करना है। ठीक, अब यहाँ पर क्या हो गया, सारे लाइन अप हो गए। तो देखिए हम लोग पर्जिंग लाइन को भी क्लोज कर दिए और मेकअप वाटर को भी हम लोग बंद कर दिए, तो यहाँ से पानी जाना बंद हो गया। और यहाँ से हम लोग ड्रेन वाल्व को ओपन किए तो इसकी वजह से यहाँ से पानी पूरा खाली होना चालू हो गया और ये सील पॉट में चला गया। तो और याद रखिएगा, जब इसको हम लोग u-SEAL को ब्रेक करते हैं तो ड्रेन वाल्व क्या रहेगा, हमेशा ओपन रहेगा। ठीक है, drain valve always open condition. ठीक है, मतलब कि जब तक आपका बॉयलर चलता रहेगा तब तक आप इसको क्या करना है, ओपन कंडीशन में रखना है। ओपन रहेगा तो जो भी सीओजी के साथ में अगर मॉइस्चर आएगा वो यहाँ से कंडेंस होकर बाहर चला जाएगा और सील पॉट में पानी भरा जाता है ऑलरेडी। तो इसका भी आपको इंश्योर हो जाना है, ensure Makeup water available for seal pot, ठीक है। सील पॉट के लिए आपका मेकअप वाटर का लाइन आना चाहिए, पानी। अब क्या होगा, जब ये पूरा ब्रेक हो गया, यहाँ तक गैस आ गया, गैस आने के बाद में हम लोग क्या कर रहे हैं, अब पूरे लाइन को आइसोलेट कर दिए, मतलब कि यहाँ पर मेकअप वाटर को u-SEAL में जाने से रोक दिए, लेकिन मेकअप वाटर का एक लाइन जाएगा कहाँ पर, सील पॉट पर, ताकि जो भी गैस आ रहा है वो रिटर्न सील पॉट पे ना जाए। सील पॉट पे अगर चला गया तो अगर यहाँ पर पानी नहीं रहेगा तो ये क्या हो जाएगा, वेंट होके पूरा एरिया में फैला देगा। इसलिए यहाँ पर पानी को डाला जाता है ताकि वहां पर गैस को रोका जा सके, ठीक है। तो ये तो हो गया u-SEAL break करने का तरीका। अब u-SEAL break होने के बाद में इसका, इसका नेक्स्ट पार्ट मैं अभी अपलोड कर दूंगा। तो u-SEAL break होने के बाद में आगे का प्रोसीजर कैसे करते हैं उसको चलिए हम लोग देखते जाएंगे। इसके नेक्स्ट वीडियो में अभी अपलोड कर दूंगा क्योंकि ये वीडियो काफी लंबा होते जा रहा है, ठीक है।